सबसे पहले आप यहाँ पर लोन की हिस्ट्री देख सकते हैं। लोन की हिस्ट्री मैं इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि इस एप्लीकेशन से मैं काफ़ी दिनों से लोन लेता आ रहा हूँ, ठीक है। और इस एप्लीकेशन का नाम तो आप जान चुके होंगे कि money view instant personal loan है, ठीक है, जो कि आपको instant personal loan प्रोवाइड करवाता है। अभी लोन की हिस्ट्री में आपको बताऊं तो देखो, मैंने एक बार लोन लिया था तीन महीने के लिए, फिर लिया था मैंने छः महीने के लिए, फिर लिया था मैंने नौ महीने के लिए, फिर लिया था मैंने बारह महीने के लिए। मतलब मैंने चार टाइम यहाँ से लोन लिया हूँ। और जी हाँ, एक बात और बता दूं कि चार टाइम जो मैंने लोन लिया है, ये पैसे मेरे अकाउंट में चौबीस घंटे में आए हैं। अभी तक का मैं रिस्पांस बता रहा हूँ, ठीक है। और अभी इस टाइम जो लोन मेरा एक्टिवेट है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो पाँचवें टाइम में कितना मिला मुझे, तो अभी जो मेरा लोन एक्टिवेट है वो है पच्चीस हज़ार रुपये का instant personal loan. यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस एप्लीकेशन में मैं आर्टिकल करके आपको नहीं दिखा पाऊँगा क्योंकि स्क्रीन ब्लैक ब्लैक हो जाती है, ठीक है। पच्चीस हज़ार रुपये का instant personal loan और ये मैंने लिया है पूरा का पूरा पंद्रह महीने के लिए, ठीक है। तो हमारे सब्सक्राइबर भाई है जो कि काफ़ी प्रॉब्लम में पड़ जाते हैं कभी कभार। तो होता क्या है कि मनी व्यू एप्लीकेशन में लोन अप्लाई करते हैं ना, तो अप्लाई हो जाता है, ईएमआई भी बन जाती है, लेकिन पैसे बैंक में नहीं आते हैं। ऐसी कंडीशन में घबरा जाते हैं और फिर उसके बाद कमेंट वगैरह करते हैं कि सर हमारा पैसा नहीं आया, कैसे आएगा बताओ, प्लीज़ हेल्प मी। काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आती हैं। तो आ, होता कैसे है जी मैं आपको बता दूं। और मैंने मनी व्यू के कस्टमर केयर से भी बात की थी, उन्होंने सब कुछ बताया था और मैं वही आपके साथ एक्सपीरियंस के साथ बता रहा हूँ। देखो, सबसे पहली बात तो मनी व्यू एप्लीकेशन क्या है कि एक N B F C R B registered company से लोन दिलवाती है। ओके, समझ गए। मतलब ये है कि जो भी आप डॉक्यूमेंट सबमिट करते हो मनी व्यू एप्लीकेशन के अंदर, वो डॉक्यूमेंट ये अपने लेंडिंग पार्टनर को देती है और लेंडिंग पार्टनर उस डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन करता है। वेरिफिकेशन करने के बाद ही आपका पैसा आपके खाते में आ जाता है। अब कई लोगों का ये मन में डाउट रहता है कि भाई यार मेरा ईएमआई तो बन चुका है बारह महीने के लिए, छः महीने, जितने महीने के लिए लिया है, लेकिन पैसे खाते में नहीं आए, दो दिन हो गया, चार दिन हो गया, पाँच दिन हो गया, पैसे नहीं आए, ईएमआई बन चुकी है, ऑटो डेबिट भी सेटअप होकर हो गया, तो घबरा जाते हैं कि अब होगा क्या, मेरे बैंक से पैसे कटना लगेगा, कैसे बंद करूंगा मैं इसको, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं इस वीडियो में कि आपका जो भी ईएमआई बना है मनी व्यू में वो तो बनेगा ही बनेगा, लेकिन जब आपका पैसा खाते में आएगा तभी आपका जो ईएमआई वो कैलकुलेट होगा तभी से, और तभी से आपका ईसीएस भी लगेगा। फिर अगर आप रीपेमेंट नहीं करते टाइम से तो बैंक से कटेगा। लेकिन अगर आपका लोन इन केस रिजेक्ट होता है ईएमआई बन चुकी है, सब कुछ अप्रूवल हो गया, लेकिन पैसे नहीं आए और नहीं आए और रिजेक्ट हो गया, तो आपका जो भी ईसीएस लगा है उससे पैसे नहीं कटते हैं, ध्यान रखना, घबराना नहीं है। और हाँ, अगर आपका ईएमआई बन चुका है और आपको लग रहा है पैसा आ जाएगा, दो दिन हो गए, चार दिन हो गए, पाँच दिन हो गए, पैसा नहीं आया, तो वेट करो, मनी व्यू की टीम से बात कर लो, भाई क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्यों पैसे नहीं आ रहे हैं, क्या दिक्कत है। लेकिन घबराना नहीं है कि भाई अब क्या होगा, दो तारीख की तो मुझे किस्त देनी है, पंद्रह तारीख तो आ चुकी है, पैसा तो मिला नहीं है, एक तारीख को अप्लाई किया था, पंद्रह दिन हो चुका। ऐसा नहीं होता भाई, कंपनी वेरिफिकेशन करती है तो हो सकता है एक महीना अगर लग जाए तो लग जाए, अगले महीने से किस्त नहीं कटेगी, अगले महीने से कटेगी, जब पैसा आएगा आपके खाते में तभी कटेगी। लेकिन जो मैं आपको बता दूं कि इसका जो वेरिफिकेशन का टाइम वो 24 से 48 घंटे का है और 24 से 48 घंटे में पैसे आपके खाते में आ जाएंगे, ठीक है। कभी भी आप ट्राई कर लो, 24 से 48 घंटे में पैसे आ जाएंगे। लेकिन अभी एक बात और बता दूं कि शनिवार और रविवार का दिन कैलकुलेट नहीं किया जाता है। कभी भी अगर आपने शनिवार को अप्लाई किया है तो शनिवार को पैसा नहीं आएगा, रविवार को भी नहीं आएगा और सोमवार को आ सकता है, लेकिन मंगलवार को ज़रूर आ जाएगा, क्योंकि सोमवार को कंपनी खोलेगी, वेरिफिकेशन होगा तो मंगलवार को आ जाएगा। तो शनिवार रविवार कैलकुलेट में दिन नहीं होते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। तो घबरा जाते हैं यार, कैसे हुआ क्या होगा भाई, कुछ बताओ, इसलिए मैंने वीडियो बनाया कि घबराने की जरूरत नहीं है, डोंट वरी, टेंशन मत लो, ईएमआई बन गया बन गया, पैसा आएगा तभी पैसा देना है, नहीं तो नहीं देना है, ठीक है। तो बस यार वीडियो में बस इतना ही, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।